आज ही CAPF AC MENTORS को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशंस एंड वीडियोस के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
हेलो गाइस, स्वागत है आपका CAPF AC MENTORS में और मैं हूँ Janardan, all India rank 167, 2018 batch ITBP and currently working in Air India as a security supervisor. तो आज का जो टॉपिक है वो है REPORTWRITING। बहुत सारे लोगों ने क्वेरीज की थी, कमेंट्स की थी और रिक्वेस्ट भी की थी कि REPORTWRITING पे वीडियो बनाइए, REPORTWRITING पे वीडियो नहीं है आपके चैनल पे। तो ये कंसिडर करके हमने थोड़ा बहुत स्टडी करके REPORTWRITING का वीडियो बनाया है मैंने आज, तो जो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहली बात कि बहुत सारे मीथ्स, मीथ्स है इसके बारे में कुछ भी बताया जाता है, ठीक है, बाहर, और एग्जैक्टली तो किसी को पता नहीं है कि यूपीएससी कैसे मार्क्स देती है, ना ही सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को, ठीक है। तो बाकी जो सिलेक्टेड नहीं है और जिनके पेपर्स चेक नहीं हुए तो वो तो बता ही नहीं सकते ज़्यादा तो कुछ करके, तो बट अंदाज़ आ जाता है एक बार। मेरे भी दो बार पेपर चेक हो चुके हैं और मेरे जो साथी है जो उनसे मैंने डिस्कस किया है कि आपने कैसे लिखा था और आपको क्या लगता है कितने मार्क्स आए होंगे, कहाँ पे मार्क्स कटे होंगे, तो उससे ही एक अंदाज़ा आ गया है कि पेपर में मार्किंग कैसे होती है और कहाँ कहाँ होती है। और मुझे तो ट्रेन किया था, अ, मेरे जो सीनियर थे संकल्प मिश्रा, असिस्टेंट कमांडेंट थे सीआरपीएफ में, वो तीन बार इंटरव्यू को जा चुके थे और उनका PAPER 2 पे बहुत अच्छा कमांड था। तो रूल्स और रूल्स पता, रूल्स मुझे बता दिए थे, पर फिर भी मैं उसका जो है वो मैं इम्प्लीमेंट नहीं कर पाया क्योंकि नॉलेज ही नहीं था, क्योंकि मैंने प्रिपरेशन ही नहीं किया। रूल्स पता थे पर हमारे पास नॉलेज होना चाहिए रिपोर्ट्स के लिए, जो हम आगे डिस्कस करेंगे तो उससे पता चल जाएगा कि REPORTWRITING क्या होती है। तो आगे जाते हैं। पहले तो जो एक टाइप होता है रिपोर्ट्स का, न्यूज़ रिपोर्ट होते हैं। जैसे ये 2015 में पूछा गया था ऑपरेशन राहत इन यमन, ठीक है, न्यूज़ रिपोर्ट है ये। न्यूज़ आपको रिपोर्ट करनी है वहाँ से, और राहत में क्या क्या हुआ था, वहाँ पे, वहाँ पे कौन सी एजेंसीज अपनी इंडिया की काम कर रही थी, कौन से शिप्स गए थे, कौन से एयरलाइंस गई थी, ठीक है, एयरफोर्स के भी, एयरफोर्स गई थी या नहीं गई थी, एयर इंडिया गई थी, तो उसके बाद कौन से मिनिस्टर गए थे, ठीक है, यहाँ पे वी के सिंह भी गए थे जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे एक्सटर्नल अफेयर्स के। उसके बाद नेवी की कौन सी शिप, शिप्स थी। तो ये सारे फैक्ट्स आपको डालने थे ओरिजिनल, ठीक है, ना कि आपके मन का कुछ। वहाँ से फिर कितने सिटीजन्स लाए गए, तो सिटीजन्स लाने के लिए वहाँ से परमिशन कैसे ली, वहाँ पे फिर शांति कैसे बनाए रखी, जो बफर जोन बनाया था, बफर टाइम जोन, कि वहाँ पे पीस होगी, वहाँ पे वॉर, वॉर नहीं चलेगा, तो वो कैसे कोऑर्डिनेट किया था इंडिया ने और वहाँ के देश, वहाँ के कंट्रीज़ ने, वहाँ के जो रिबेल ग्रुप्स थे उन, उनसे। तो ये सारे फैक्ट्स यहाँ पे डालने थे। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि अपने मन का डाल दिए। उसके बाद वहाँ से लाने के बाद जो लोग लाए गए उनको घर पे कैसे पहुँचाया गया, उनका, उनका ध्यान कैसे रखा गया, ठीक है। तो ये सारे फिगर्स यहाँ पे डालने थे। दूसरा था ban on alcohol in Bihar, तो अल्कोहल बैन कर दिया था, उसके बाद वहाँ पे कंडीशन कैसे हुई थी, तो कुछ वायलेंस हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। उसके बाद से वुमेंस ने कैसे सेलिब्रेट किया था वहाँ पे, और ये सारे सब फैक्ट्स फिगर्स डालने थे वहाँ पे बैन, तो ये न्यूज़ रिपोर्ट था, ठीक है। और स्टडी रिपोर्ट होते हैं कुछ रिसर्च रिपोर्ट जिनका स्पेसिफिक नहीं होता, जैसे ये था ऑपरेशन राहत एम एन, ठीक है, ये स्पेसिफिक था, राहत एक जगह पे ऑपरेशन हुआ है। ये ban on alcohol in Bihar, Bihar में अल्कोहल बैन हुआ है, तो स्पेशल स्पेसिफिक न्यूज़ है। ये जो है रिसीडिंग ग्लेशियर्स, ग्लेशियर्स कोई ऐसा एक दिन एक, एक बार नहीं होता है रिसीडिंग ग्लेशियर्स, ठीक है, साल में मतलब ये वर्षों से चला आ रहा है और वो होता रहा है, तो ये स्टडी है, स्टडी करना पड़ता है, इस पर रिसर्च करना पड़ता है। एनवायरमेंटल पोल्यूशन वो एक दिन में नहीं होता है, ये बहुत दिनों से चला आ रहा है और कहीं बढ़ता है, कहीं कहीं पे ज़्यादा होता है, कहीं पे कम, तो इसका एक स्टडी होना चाहिए, रिसर्च होना चाहिए, इसलिए इसको मैंने स्टडी रिपोर्ट और रिसर्च रिपोर्ट में डाला है। और मैंने फ्रेंड से भी कंसल्ट किया है कि इसका डिवाइडेशन कैटेगराइजेशन कैसा किया जाए। करप्शन इन पॉलिटिक्स, ठीक है, करप्शन इन पॉलिटिक्स स्पेसिफिक भी हो सकता, हो सकता है, पर यहाँ पे कोई स्पेसिफिक बताया नहीं कि corruption in politics in Bihar, पर करप्शन इन पॉलिटिक्स इन महाराष्ट्र, ठीक है, और करप्शन इन पॉलिटिक्स कोई पार्टी हो कहीं पे, ऐसा नहीं है। करप्शन इन पॉलिटिक्स मतलब आपको पास स्टडी चाहिए पिछले पाँच छः साल का, पिछले सात आठ साल का, या फिर पिछले दो तीन साल का, जिसमें आप फैक्ट्स फिगर्स दे सके, और तो ये स्टडी में आ गया। Water scarcity and access to drinking water, इसका भी स्टडी करना पड़ेगा। तो ये हो गया स्टडी रिपोर्ट। आपको पता चल गया होगा कि न्यूज़ रिपोर्ट क्या होता है और स्टडी रिपोर्ट क्या होता है। तो स्टडी रिपोर्ट जब भी आता है तब आपके पास बहुत सारे मतलब पिछले जो पुराने जो फैक्ट्स होते हैं वो भी आप कोट कर सकते हो, ठीक है। तो ban on alcohol in Bihar जिसमें है पूछा गया है, तो ज़्यादा तो करके पुराना डेटा आप यूज़ नहीं कर सकते, आपको जो उस दिन जो ऑर्डर लाया गया था उसके बारे में ज़्यादा तो बोलना पड़ेगा। ऐसा नहीं बोल सकते कि महाराष्ट्र में बैन कर दिया था, फिर मतलब इतना 200 वर्ड्स में ही लिखना है पहली बात तो, और बैन ऑन वहाँ पे टॉपिक से भटकना नहीं है हमें, ठीक है। ये स्टडी रिपोर्ट, रिसर्च रिपोर्ट और न्यूज़ रिपोर्ट हो गई। आगे डूज और डोंट्स क्या होते हैं। डूज क्या होता है कि बायस फ्री इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है, किसी भी पार्टी के, पार्टी के पक्ष में हो या भी किसी के बायस में नहीं लिखना है, हमें पूरा न्यूट्रल रहना है वहाँ पे, जो जैसा हुआ है वैसे ही वहाँ पे पोर्ट्रेट करना है अपने रिपोर्ट में, ठीक है। कोई भी फॉल्स इन्फॉर्मेशन ना हो और उसके साथ साथ पूरी हंड्रेड परसेंट करेक्ट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। देखो 200 वर्ड्स का रिपोर्ट होता है और वहाँ पे आपके पास अगर नॉलेज नहीं है, आपके पास फैक्ट्स नहीं है, करेक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो आप मेरे हिसाब से आप 130 वर्ड्स हो गए, 140 हो गए, 100 वर्ड्स हो गए, इतना भी आ रहा है तो इतना ही लिखो, करेक्ट इन्फॉर्मेशन लिखो। कोई भी मतलब तोड़ मरोड़ के स्टेटमेंट्स बना के बना दो और लिख दो, बस 200 वर्ड्स कंप्लीट करने, ये बिल्कुल मत करो।
ये है रिपोर्ट्स, ये प्रिसाइज, इसमें 50% से आगे मार्क्स मिलना बहुत मुश्किल होता है। 50% भी जितने मिलते हैं वो करेक्ट होना चाहिए। जिस उसके जो रूल्स है, REPORTWRITING हो गई, प्रिसाइज राइटिंग हो गई, उसके जो रूल्स है उसके हिसाब से ही इनको लिखना है। ऐसा नहीं अभी ये ऐसे की तरह लिख दोगे तो फिर क्या क्या फ़र्क रह जाएगा ऐसे में और REPORTWRITING में। तो इसे REPORTWRITING बोलते हैं। REPORTWRITING क्या होता है कि आपको याद रखो कि ऑफिसर्स को होता है कुछ ना कुछ रिपोर्ट्स देने पड़ते हैं, ठीक है, तो रिपोर्ट्स बनाने पड़ते हैं। तो ये चेक किए जाते हैं कि इसके एबिलिटी कितनी है रिपोर्ट्स बनाने की, प्रेजेंटेशन बनाने की, और उसमें बायस फ्री इन्फॉर्मेशन कितनी होती है, करेक्ट इन्फॉर्मेशन कितनी होती है। तो ये अपनी आपकी क्वालिटी चेक कर रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। तो फैक्ट्स पोर्ट्रेल भी करते आना चाहिए आपको, वो भी एक दिखना चाहिए कि फैक्ट्स भी बता रहे हो आप। ऐसा नहीं है कि बस इंफॉर्मेशन पता है और सीधे सीधे ही लिख रहे हो बस, उसमें फैक्ट्स कुछ भी नहीं है। फैक्ट्स मतलब क्या हो गया, मंडे ऐसे, मतलब वा, अ, मतलब ये क्या बोलते हैं आप, मंडे ट्यूसडे, उसके बाद डेट चूज़ कर सकते हो, डेट्स के साथ साथ मंथ भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये हो गए छोटे छोटे फैक्ट्स हो गए, ठीक है। उसके बाद फैक्ट्स क्या हो गए, और ministry of home affairs, ministry of ministry of external affairs, supreme court, high court, J J government administration, ठीक है, और top officers of the government, top rank officers of the government, कोई, आ, कोई नोबेल लॉरेट होगा, मतलब जिस जिसका कुछ स्थान है सोसाइटी में, उसने कुछ कमेंट किया हो वो भी डाल सकते हो, जो उससे रिलेटेड हो उस टॉपिक से। तो इस तरीके से फैक्ट्स का पोर्ट्रेल करना चाहिए आपको, ठीक है। ये डूज हो गए, bias free information, hundred percent correct information, portrayal of facts, ये ऐसा ही होना चाहिए। और याद रखना, आपके पास अगर सौ वर्ड्स का डेटा है तो उतना ही लिखो, उतना ही रिपोर्ट लिखो। आप ज़्यादा लिख दोगे उससे आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले, ठीक है, ना ही वो एक्स्ट्रा मार्क्स देने वाले, उससे ज़्यादा तो वो आप उसको इरिटेट करने वाले हो। जितना है उतना लिख दो, उतना ही मार्क्स मिलने वाला है। और वो टाइम अगर नहीं आ रहा है तो टाइम बचा लो, और दूसरी कोई चीज़ हो, प्रिसाइज हो, उसको ठीक से लिखो, पैसेज हो उसको ठीक से लिखो, ठीक है, वो टाइम यूटिलाइज करो। और मेरा जितना भी एक्सपीरियंस है, ज़्यादा तो करके 90% कैंडिडेट्स के पास कुछ पूरा डेटा होता नहीं है फैक्चुअल, ठीक है, वो कुछ ना कुछ तोड़ मरोड़ मरोड़ के ही लिखते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो पढ़ाई करके जाते हैं, जो रिपोर्ट्स की तैयारी की हुई होती है। तो मैं कहूँगा कि आप भी तैयारी कर लो, 20-25 ऐसे टॉपिक्स निकाल लो साल भर के, जिससे आप कुछ ना कुछ रिपोर्ट्स लिख पाओ जो भी उससे रिलेटेड आए, ठीक है। तो एक एक मार्क्स बहुत ज़रूरी होता है, हम काउंट नहीं करते रिपोर्ट को, प्रिसाइज को कभी प्रिपेयर नहीं करते, लास्ट लास्ट में थोड़ा बहुत एग्ज़ाम पास में आ जाती है तो हम पूछने लग जाते हैं, या फिर यूट्यूब पे वीडियो देखने लग जाते हैं, तो पता भी नहीं होता उस टाइम पे यूट्यूब पे कौन सा वीडियो सही है कौन सा नहीं है। इससे अच्छा है पहले से ही ठीक से तैयारी करो, न्यूज़पेपर्स को अपना सोर्स रखो, न्यूज़पेपर्स में जैसे रिपोर्ट्स आते हैं उसको पढ़ा करो, कैसे लिखा जाता है, कैसे प्रेजेंट किया जाता है, कौन से टेंसेस होते हैं। तो ये न्यूज़पेपर्स में इतना मिलता है तो किसी के पास पूछने की क्या ज़रूरत है। और लास्ट में याद रखना, एक एक मार्क्स की लड़ाई होती है, कहीं भी ये मार्क्स आपको मिस नहीं करना है। एक एक मार्क्स से आपका स्कोर बिल्डअप होने वाला है। डूज में हो गए, फिर ये बताया था मैंने मिनिस्ट्री के स्टेटमेंट, गवर्नमेंट ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन के स्टेटमेंट, गवर्नमेंट की एडवाइजरीज क्या थी वो। अभी ये जो बता रहा हूँ ये आप न्यूज़पेपर अभी बहुत टाइम है एग्जाम को, तब तक के पेपर्स पढ़ोगे तो उसमें पता चल जाएगा ये कैसे यूज़ किया हुआ था, कैसा अरेंज किया हुआ होता है। मिनिस्ट्री के स्टेटमेंट हो गए, सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस हो गए, किस तरीके से प्रेजेंट किया हुआ था, ठीक है। तो देख लेना आप यहाँ से। डोंट्स क्या हो गए कि ओपिनियन कुछ देना नहीं है अपना, ठीक है, अपना ओपिनियन मत दो वहाँ पे, जो है वही रखो, जो डूज में बोले उसका ही डिफ, उसका ही अपोजिट इसमें इसमें आएगा। उसके बाद ऐसा मत प्रोटेक्ट करो कि आप कुछ अपना पॉइंट दिखाना चाह रहे हो पूरे इसमें, ठीक है, ऐसा मतलब पोर्ट्रेट कन्वे, ऐसा पोर्ट्रेट मत करो, ऐसा राइटिंग मत करो वहाँ पे कि आप अपना पॉइंट कन्वे करना चाह रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल न्यूट्रल, आपको कुछ लेना देना नहीं है वहाँ से, जो मिला है वो वैसा ही लिख देना है वहाँ पे, ठीक है। ये हो गया डोंट्स। ज़्यादा ज़्यादा तो कोई रूल्स नहीं है REPORTWRITING के, आप ये मत सोचो कि REPORTWRITING मतलब बहुत ही रूल्स, ये दो चार ही छोटे बेसिक रूल्स है, उतने ही फॉलो करो और उससे लिख के आओ और उतना प्रिपेयर करके जाओ, ज़्यादा भी प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पे बहुत सारा मीथ्स भी होते हैं कि नेम लिखना चाहिए या नहीं लिखना चाहिए। पहले तो टाइटल, टाइटल जैसा है कि अभी मेरे पास दो ओपिनियन है टाइटल के। एक है मेरे सीनियर ने बताया था कि टाइटल कुछ इनोवेटिव होना चाहिए आपका, ठीक है, जिससे आपका एक मार्क्स मिल सके या इंप्रेशन पड़ सके। और एक ही दूसरा ओपिनियन है जो पी टू का टॉपर है 2018 का, फ्रेंड ही है मेरा, 110 मार्क्स है उसके अभंग जोशी के, वो उसने कहा कि नहीं, टाइटल जैसा है वैसा ही डालना चाहिए आपको, टाइटल को चेंज मत करो, तो टाइटल मतलब टाइटल को इम्प्रोवाइज़ मत करो, इम्प्रोवाइज़ करोगे तो मीनिंग चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो मैं उसके साथ ही जाना चाहूँगा, ठीक ही है, कह रहा है कि अगर टाइटल जैसा दिया है वैसा ही डाल दो, फिर बाद में जो लिखना है वो ठीक से लिखो, इतना भी कोई मतलब ज़रूरी नहीं है टाइटल इम्प्रोवाइज़ होना चाहिए या कैसा होना चाहिए, पर टाइटल देना ज़रूरी है, वहाँ पे डालो जो टॉपिक है वो ऊपर डालो। उसके बाद नेम ऑफ रिपोर्टर, ठीक है, इसमें बताया जाता है कि नेम ऑफ रिपोर्टर, नेम नहीं लिखना है कुछ, ठीक है। एक्स वाई जेड ज़्यादा तो लोग एक्स वाई जेड ही लिखते हैं, ठीक है। एक्स वाई जेड इसीलिए लिखते हैं क्योंकि उसने, इन्होंने यूट्यूब पे ही वीडियो देखा है और यूट्यूब पे वीडियो देख के उन्होंने वही देखा है कि एक्स वाई जेड ही लिखना होता है, तो उन्होंने वही बताया है। तो और वहाँ पे यूट्यूब के वीडियोस पे ये भी बताया जाता है कि एक्स वाई जेड डाल दो, एक्स वाई जेड की जगह पे नाम डाल दोगे तो पेपर रिजेक्ट हो जाएगा। तो बिल्कुल मीट है, मैंने तीनों साल पे नाम यूज़ किए गए हैं, नाम यूज़ किए हैं उसमें, तो कुछ होता नहीं है उसमें नाम यूज़ करने से, ना ही कोई आपका पेपर रिजेक्ट कर देगा, इससे कुछ अलग हो जाएगा। नाम डालो उसमें, अलग अलग नाम डालो। मुझे बताया गया था जो दो तीन टॉपर्स ने कि अगर नाम यूज़ कर रहे हो तो उसमें भी यूज़ करो, एक अलग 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 रिलीजियस नेम्स यूज़ करो, दो रिपोर्ट होते हैं, एक में हिंदू, एक में मुस्लिम, एक में क्रिश्चियन, एक में हिंदू, ऐसा कुछ करो। उसके बाद उन्होंने बताया था कि आप एक जेंडर न्यूट्रल भी कर सकते हो, एक फीमेल एक मेल का ले सकते हो, तो इस तरीके से आप डाल सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। एक्स वाई जेड भी डाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, नाम भी डाल सकते हो, ठीक है। पेपर वेपर रिजेक्ट नहीं हो जाएगा, इतना डरने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद प्लेस आएगा, प्लेस के बाद डेट आएगा, ठीक है। और न्यूज़पेपर का नाम भी डाल सकते हो, ठीक है, मतलब कहाँ पे हुई है वो, तो ये अभंग ने बताया था मुझे। तो उसके बाद छोटे छोटे तीन पैराज में एक अपना रिपोर्ट ख़त्म करना है आपको। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मुझे पता है होने ही नहीं वाली है अपने पास। अगर जिसने अच्छे से प्रिपेयर किया है वो 200 वर्ड्स काउंट करके अपने तीन तीन पैराज में ख़त्म कर देना, ठीक है। कंक्लूजन वगैरह कुछ देना नहीं है यहाँ पे, ठीक है, याद रखना, ओपिनियंस नहीं देने हैं, जितना है उतना ही देना है। अभी देखो कैसे कैसे नाम्स यूज़ किए जाते हैं। देखो यहाँ पे लीगल करस्पॉन्डेंट, तो ये एससी से सुप्रीम कोर्ट से कोई न्यूज़ थी तो लीगल करस्पॉन्डेंट। यहाँ पे देखो सीएम से, सीएम से तो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यहाँ से आई है। यहाँ पे arm forces are adequately protected, ये भी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया से न्यूज़ ली है इन्होंने। इंडियन एक्सप्रेस, वहाँ पे नीचे क्या दिया गया है, प्लेस दिया गया है। यहाँ पे भी स्टाफ रिपोर्टर है, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी यूज़ कर सकते हो। तो ये आप सर अभी मैंने ये बता दिया कैसे कैसे होता है, ये हम जनरली नोटिस नहीं करते पेपर पढ़ते वक्त, और अभी मैंने बता दिया है। तो अब ये आप ऑब्जर्व करना कि जो भी टाइम है कि ये कहाँ कहाँ यूज़ किए जाते हैं, इन टर्म्स के मीनिंग्स क्या होते हैं और ये यहाँ पे क्यों यूज़ किए जाते हैं। और आपको कैसे, आपको तो ज़्यादा ज़्यादा तो करके ईजी रिपोर्ट्स आने वाले हैं, पर पता होना चाहिए, ये भी यूज़ कर सकते हो। अगर आ जाए कुछ डिफ़िकल्ट ऐसे डिफ़िकल्ट रिपोर्ट तो आप भी यूज़ कर सको। और भी देखो क्या है, स्पेशल करस्पॉन्डेंट हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखो air pollution and climate change are global threats in 2019 WHO। यहाँ पे देखो by lifestyle desk New Delhi, ठीक है। लाइफस्टाइल डेस्क मतलब जो न्यूज़ न्यूज़ एजेंसी है उसमें लाइफ लाइफस्टाइल डेस्क होगा, उसने ये रिपोर्ट किया है। उसके बाद ये देखो explain on world environment day here's how air pollution has grip our planet, ठीक है। तो ये किसने दिया है, बाय थॉमसन रॉयटर्स फाउंडेशन। कोई फाउंडेशन है, उन्होंने रिसर्च किया था, उन्होंने स्टडी किया था और उन्होंने ये रिपोर्ट पब्लिश किया था, ठीक है, बार्सिलोना से। यहाँ पे डेट दी गई है, डेट डालने का भी फॉर्मेट देख लो कैसा होता है, इसी तरीके से डाल सकते हो आप, ठीक है। टाइम भी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरीके से नेम वगैरह डाल सकते हैं। ये सिंपल फॉर्मेट है, ऐसा ही रखो, कोई हार्ड और फास्ट रूल नहीं है कि एक्स वाई जेड ही डालना है और कोई नाम नहीं डालना है, आप किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हो। और देखो नेम, एक्सप्रेस न्यूज़ सर्विस भी डाल सकते हो। स्पेशल करस्पॉन्डेंट क्या होता है, करस्पॉन्डेंट क्या होता है कि कम्युनिकेशन का वे होता है लेटर्स और ईमेल्स के through. Legal correspondent, special correspondent, ये आप मीनिंग उसके ठीक से देख लेना नेट पे। अभी रिपोर्ट देखते हैं हम फॉर एग्जांपल, ठीक है। Restoration of broadband and data services in valley, ये रिपोर्ट आ गया, समझो ये आप मैंने इंडियन एक्सप्रेस से निकाला है, ठीक है। ये टाइटल हो गया ऊपर, उसके बाद यहाँ पे रिपोर्टर का नाम हो गया नवीद इकबाल, वहाँ पे नीचे प्लेस का नाम हो गया श्रीनगर, वहाँ पे बा, उसके बाजू में ही जनवरी ट्वेंटी फोर डेट, ठीक है, डेट हो गई।
तो अभी यहाँ पे नीचे फिर पैरा छोटे छोटे, देखो छोटे छोटे पैरा होते हैं इसमें जो भी है, ठीक है, रिपोर्ट में छोटे छोटे पैराज करने हैं। आपके तीन पैराज में मेरे हिसाब से डेढ़ सौ वर्ड्स हो जाएंगे, डेढ़ सौ या दो सौ, उतना ही करो। तो जम्मू यहाँ पे लिखा है Jammu and Kashmir administration Friday ordered restoration of broadband and data services from Saturday for the union territory, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, जम्मू एंड कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन, ना कि जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन ने ऑर्डर किया है। तो इस तरीके से भी आपको ठीक से याद रखना होगा, ठीक से ऑब्जर्व करना होगा कि चीज़ें कैसी तरीके, किसी, किस तरीके से लिखी जाती है रिपोर्ट में। उसके बाद this marks the restoration of internet services across Kashmir after nearly six months, ठीक है। सर्विसेज मतलब देखो कैसे किया है, six months, nearly six months. ऊपर देखो however restrictions on social media will continue at least until January thirty one. तो फैक्ट्स कैसे यूज़ किए गए कि जनवरी थर्टी वन तक सोशल मीडिया पे रिस्ट्रिक्शंस रहेंगे। आ, कश्मीर में जो था internet services after six, after six months के बाद ये कुछ थोड़ा उनके लिए रिजनरेशन का टाइम आ गया है, ठीक है। उसके बाद ऊपर देखो Jammu and Kashmir administration Friday, Friday, Friday कैसा यूज़ किया है, Friday order restoration of broadband and data services from Saturday. तो इसी तरीके से फैक्ट्स भी पता होने चाहिए। इतना तो फैक्चुअल आता नहीं है, पहली बात तो इतना फैक्चुअल आता नहीं है, REPORTWRITING, पर आपको ये पता होना चाहिए कब क्या आ जाए पता नहीं है। फैक्ट्स का यहाँ पे पोर्ट्रेयल होता है, फैक्ट्स को इंक्लूड करना पड़ता है। तो आप इससे ये सीख लीजिए कि फैक्ट्स कैसे यूज़ किए जाते हैं। Services were snapped on August fourth, four night, four night hours before the abrogation of Article 370. Broadband connectivity to essential services was restored on January 15. ठीक है। Additionally, restricted data access was restored in North Kashmir district of Kupwara and Baramulla. ठीक है, डिस्ट्रिक्ट के नाम भी लिए गए हैं। तो ऐसे छोटे-छोटे फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। इसीलिए बोलता हूँ कि आपके हमारे पास इतना डेटा होता नहीं, आप ही से पढ़ाई करोगे, बीस पच्चीस टॉपिक्स ठीक, ठीक से करके रखोगे, स्टडी रिपोर्ट और कुछ न्यूज़ रिपोर्ट्स। न्यूज़ रिपोर्ट्स क्या ज़्यादा से ज़्यादा मेरे हिसाब से बारह तेरह निकलेंगे पूरे साल में से जो हाईलाइटेड होते हैं। और स्टडी रिपोर्ट तो बहुत सारे निकलेंगे, पर आप फिफ्टीन के आसपास डिसाइड कर लो और निकाल लो उससे कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन, ठीक है। जैसे पोल्यूशन का हो गया, जैसे वाटर स्कार्सिटी का हो गया, ये करप्शन का हो गया, क्रिमिनलाइजेशन का हो गया, ये किस कहीं ना कहीं आते ही रहते हैं। डेमो डेमोक्रेसी के हो गए, रिपोर्ट्स आते रहते हैं। जो रिपोर्ट्स आते हैं ना गवर्नमेंट के, वो ठीक से पढ़ने के और उससे या, कुछ ना कुछ एक टैगलाइन निकाल लेने की जो कहीं भी यूज़ कर सकते हो आप। यहाँ पे देखो on January ten the Supreme Court directed, ठीक है, Supreme Court directed the J and K administration to review all orders suspending internet services, ठीक है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का भी यूज़ किया है, सुप्रीम कोर्ट को भी कोट किया है जनवरी टेन को, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद फिर वो आर्टिकल नाइनटीन वन है, वहाँ पे लिखा है कि किसके, किसके, किसको मतलब, रेफर करके वो रिस्ट्रिक्शंस हटाए गए। उसके बाद the J and K home department, ठीक है, जे एंड के होम डिपार्टमेंट, ऐसा नहीं कि होम मिनिस्ट्री लिखा है, J and K home department in, in its order Friday, ठीक है, फ्राइडे, फ्राइडे भी यूज़ किया है, stated that Access shall be limited to white listed sites and not to any social media applications allowing peer to peer communication. तो भी कुछ भी है फैक्ट्स, तो ये कैसे पोर्ट्रेट किया है वो याद रखना आपको, ठीक है। उसके बाद उन्होंने ये भी किया कि रिस्ट्रिक्शन कहीं ना कहीं लागू रहेंगे ऐसा वैसा, ठीक है। आ, उसके बाद वाइट लिस्टेड साइट से in case of second slide में देखो कि in case of fix line connectivity only 301 white listed sites, the list of which has been expanded to include news websites will be restored on January 25, ठीक है। तो until now the white listed had 153 websites comprising 4 emailing sites such as Gmail, Outlook. तो इसी तरीके से फैक्ट्स वगैरह है। तो इसका मतलब यही है कि मैं बता रहा हूँ कि अभी से आप ऑब्जर्व करोगे ना, इसको ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं। अभी से पेपर की फर्स्ट पेज पे कुछ ऐसा रिपोर्ट आ जाए उसको ऑब्जर्व करोगे ना तो आपको धीरे धीरे याद रहेगा, ठीक है। ज़्यादा भी नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, ऑब्जर्वेशन का काम है। इसमें क्या क्या कीवर्ड्स थे देखो, Jammu and Kashmir administration ordered on Jan ten, January ten Supreme Court directed Jammu and Kashmir administration, Jammu and Kashmir home department in its order Friday stated that, ठीक है। तो top rank officers of the government told, कई बार हम पढ़ते कि जो नाम रिवील नहीं करना चाहते, एक टॉप रैंक ऑफिसर है गवर्नमेंट का, उन्होंने बताया अना, अना, उसके बाद कुछ मिनिस्ट्री के स्टेटमेंट्स कोट किए गए होते हैं, गवर्नमेंट के एडवाइजरी कोट की गई होती है, और गवर्नमेंट के जो भी ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन होते हैं, हम बहुत बार सुनते हैं कि external affairs ministry spokesperson stated that, तो वो एक मतलब आप बोल सकते हो कि वैलिड होता है, ठीक है। Government has given indication, authorities submitted that, तो इसी तरीके से हो सकता है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे द पंजाब एंड जो लाल बॉक्स है, रेड बॉक्सेस है, उसमें देखो the Punjab and Haryana high court Friday ban ban the display of designation of और डिस्क्रिप्शन, ठीक है, कैसा लिखा है। The second box में देखो, the court was of the view that the use of such terms, the court observe that, ठीक है, इस तरीके से लिखना है। With the Chandi Chandigarh administration stating that, इस तरीके से यूज़ करो, आपको पता भी होगी ना फैक्ट्स, तो उसके आगे पीछे गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन मिनिस्ट्री ऐसा कुछ यूज़ किया करो थोड़ा बहुत। The while the authorities submitted that a building has to be constructed for ICCC, the court said a building for temporary purpose purpose can be provided, ठीक है। तो अथॉरिटीज़ ने क्या सबमिट, अथॉरिटीज़ सबमिटेड, इस तरीके से पता होना चाहिए। ये देखो, Economist democracy index, India in its lower ranking ever. Democracy पे अगर रिपोर्ट पूछ लिया तो ये ऐसे ऐसे रिपोर्ट्स होते हैं, उसके जो फैक्ट्स होते हैं वो निकाल के रखने चाहिए। India slip to ten places to fifty one position in the latest democracy index global rankings published by the Economics Intelligence Unit. Second red box देखिए, the primary cause of the democratic regression was an erosion of civil liberties dash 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 dash.
थर्ड थर्ड देखो civil liberties is one of the five categories on which the democracy index is based तो इसी तरीके से रिपोर्ट्स वगैरह आप पहले से ही आपके पास रखिए, मोबाइल में लिखने की भी ज़रूरत नहीं है अभी, मोबाइल में सेव करके रखिए, बुकमार्क करके रखिए न्यूज़पेपर्स के जो भी पेजेस है, ठीक है। ये देखो क्लाइमेट डोमिनेट्स डाइवोर्स डायलॉग, तो वो ग्रेटा ग्रेटा थनबर्ग क्या बोली, उसके बाद स्विस के प्रेसिडेंट क्या बोले, ट्रंप क्या बोले, world losing trust in climate science, ये सर्वे, ठीक है, ये सर्वे। तो इसी तरीके से फैक्ट्स वगैरह बना के रखिए। देखो कम स्टडी जो होती है, स्टडी जो होती है कंप्लीट, जो दो साल से पढ़ रहे हैं, फ्रेशर्स पढ़ रहे हैं तो फ्रेशर्स का मान सकता हूँ कि उनके ऊपर कोई प्रेशर होगा पी वन का, पी वन का सिलेबस कंप्लीट करने का, पर जो डेढ़ या दो साल से पढ़ रहे हैं तो उन्होंने PAPER 2 को ठीक से सीरियसली करो, क्योंकि जो है report writing, passage writing, passage writing और ग्रामर, इस पर कोई इतना फोकस नहीं करता, और उसी की वजह से जो मार्क्स है हंड्रेड के नीचे ही रहते हैं वो सबके, बहुत कम जो होते हैं कैंडिडेट्स वो हंड्रेड प्लस जाते हैं, क्योंकि इन सब में ग्रामर, पैसेज और REPORTWRITING ये किस कोई ठीक से करता ही नहीं है। तो ये अगर ठीक से करोगे आपके पंद्रह के आसपास, पंद्रह या बीस मार्क्स बढ़ सकते हैं यहाँ से, ठीक है, पंद्रह बीस पच्चीस मार्क्स बढ़ जाएंगे। और आप अगर अस्सी पे हो, एट सेवेंटी फाइव पे हो तो नाइन्टी फाइव हंड्रेड के ऊपर जा निकल जाओगे। तो ये सिंपल फार्मूला है। अगर ऐसे डिफिकल्ट आ भी जाते हैं तो आपको ग्रामर या report writing, passage writing, passage writing ये बचा लेगी। अगर वो भी अच्छा आ जाता है, ये भी अच्छा आ जाता है तो टॉपर्स में गिने जाओगे। बहुत सिंपल है, ठीक है। सो REPORTWRITING के लिए ऐसा इतना ही। ये आज का ये एक रिपोर्ट मैंने आपको बता दिया कैसा था। अब आप अभी ऑब्जर्व करते जाइए न्यूज़पेपर्स को, उसमें से निकालते जाइए, ठीक है। अगर कोई मुझे रिपोर्ट अच्छा दिख गया तो मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा। तब के, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।